हेलो स्टूडेंट, मैं पवन बमोरिया आज <clears throat> उड़ान डिजिटल पे आपका स्वागत करता हूँ। आज हम फिजिक्स के चैप्टर टू के OBJECTIVE पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले वन वर्ड या एक शब्द में उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन है, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, धारिता का एसआई मात्रक क्या है? What is the SI unit of capacitance? Capacitance capacitance का जो एसआई यूनिट होता है वो फैराड होता है। धारिता का एसआई मात्रक फैराड होता है। सेकंड जो क्वेश्चन है ये भी इंपॉर्टेंट है, धारिता का विमीय सूत्र पूछा जाता है। Write the dimension formula of the capacitance. तो डायमेंशन फार्मूला हम सीखते हैं कैसे निकाला जाता है। फार्मूला आपको आना चाहिए कि क्या होता है फार्मूला। तो फार्मूला अगर हम देखें तो Q is equal to C V होता है। अगर C जो है वो CAPACITANCE है तो Q by V is equal to C होगा। Q क्या है? चार्ज है। चार्ज का डायमेंशन फार्मूला एटी होता है और ये V जो है वो वोल्टेज है, पोटेंशियल डिफरेंस है, विभव है। विभव का अगर हम अलग से फार्मूला देखें तो V is equal to होता है W by Q। W की डायमेंशन फार्मूला होता है M one L two T minus two और इधर आ जाएगा ए टी। तो सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा M one L two T minus three A minus one. यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे तो M one L two T minus three और ये क्या हो जाएगा माइनस वन। इसको सॉल्व कर लेते हैं। एम टू दी पावर आ जाएगा minus one, L to the power minus two, T to the power minus three plus one four हो जाएगा और A to the power minus one ऊपर जाएगा प्लस वन, पहले से वन है तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू। तो M minus one L minus two T to the power four A to the power two होगा डायमेंशन फार्मूला ऑफ CAPACITANCE, धारिता का विमीय सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। थर्ड क्वेश्चन है, अगर किसी आवेशित चालक के चारों ओर कुचालक माध्यम होने पर उसकी धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? What will be the effect on the capacitance of a charge conductor if there is a non-conducting medium around it? अगर नॉन कंडक्टिंग मीडियम है तो CAPACITANCE पर क्या इफेक्ट होगा? तो अगर आपको CAPACITANCE का फार्मूला पता है तो CAPACITANCE जो है वो जो मीडियम होता है, माध्यम जो होता है, उसके जो आ, के होता है, के मतलब परावैद्युतांक, उसके क्या होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो अगर हम हमारे पास कोई मीडियम है, कुचालक मीडियम, इंसुलेटिंग कंडक्टर है, ये नॉन कंडक्टिंग मीडियम है, तो उसकी कैपेसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गोली चालक आर त्रिज्या है उसकी कि धारिता का सूत्र लिखिए। Write the formula of for the capacitance of a circular conductor radius R. आपने फार्मूला पढ़ा होगा, एक डेरिवेशन भी है, C is equal to four pi epsilon zero into R. तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि C जो है आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये फार्मूला होता है C is equal to four pi epsilon zero by R.
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो उसके लिए आपको कंडक्टिव कंडक्टेंस का फार्मूला चाहिए, कैपेसिटर का फार्मूला चाहिए। तो कंडक्टेंस का, CAPACITANCE का क्या फार्मूला होता है? पैरेलल प्लेट CAPACITANCE, समांतर प्लेट संधारित्र का धारिता का सूत्र होता है एप्सिलॉन जीरो ए के और बाय डी। एप्सिलॉन जीरो तो परमेबिलिटी है, ए क्या है, ए जो है वो जो प्लेट है उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है या एरिया है। डी क्या है, प्लेट के बीच का डिस्टेंस है, और के क्या है, के जो है मीडियम जो है उसका, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। नेक्स्ट है, संधारित्रों को अगर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो कब जोड़ा जाता है? When are the CAPACITANCE connected in series. तो सीरीज में कब जोड़ेंगे? तो सीरीज में हम तब जोड़ते हैं जब हमको टोटल कैपेसिटी को, CAPACITANCE को डिक्रीज करना होता है। तो जब भी हमको CAPACITANCE को डिक्रीज करना होता है तब हम क्या करते हैं, CAPACITANCE को कौन से सीरीज में कंबाइन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समांतर पैरेलल प्लेट, पैरेलल में कब हम कनेक्ट करते हैं CAPACITANCE को? तो पैरेलल में कनेक्ट करने के लिए के बाद अगर हमको सी नेट का टोटल फार्मूला देखें तो C net is equal to होता है C one plus C two plus C three plus dash dash dash. इसका मतलब है कि जब भी हमको कैपेसिटी इंक्रीज करना होता है, जब भी धारिता को बढ़ाना होता है, तब हम उनको काय में जोड़ेंगे, समांतर क्रम में। तो पैरेलल्स में कनेक्ट करने का मीनिंग है कि अगर कैपेसिटी इंक्रीज करना है तब हम क्या करते हैं, उनको जोड़ेंगे, हम कनेक्ट करेंगे पैरेलल में समांतर क्रम में। नेक्स्ट है, श्रेणी क्रम में जुड़े समान संधारित्र के समान धारिता सी के दो संधारित्रों की संयुक्त धारिता क्या होगी? What will be the combined CAPACITANCE of two capacitor of same CAPACITANCE C connected in series? अगर हम देखें तो हमारे पास सी नेट का फार्मूला होता है, C net is equal to C one C two divide by C one plus C two when both are connected in series. अगर दो संधारित्र जिनकी धारिता सी वन सी टू अलग अलग है उनको अगर हम काय में जोड़े श्रेणी क्रम में तो ये धारिता का सूत्र होता है। अब हमको बोला है कि दोनों की कैपेसिटी कितनी है, सी है, तो हम वैल्यू सी पुट कर देंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा C into C divide by C plus C two C, C two C cancel हो जाएगा तो आंसर हो जाएगा C by two. Next question है, तो समांतर संधारित्र सी के धारिता के समांतर क्रम में जोड़े गए तो धारिता तुल्य धारिता क्या होगी? Two capacitors of equal capacitance C are connected in parallel, what will be the resultant capacitance? तो अभी मैंने बताया था आपको कि सी नेट जो होगा वो कितना होगा, C one plus C two plus C three. अगर हमारे पास टू है केवल कैपेसिटर तो सी प्लस सी, तो सी डैश या सी नेट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डबल हो जाएगी, टू सी के इक्वल हो जाएगी। ऐसे अगर थ्री ऐड करते हैं, थ्री को अगर हम कनेक्ट करते हैं पैरेलल में तो थ्री सी हो जाएगी। अगर हम तीन संधारित्रों को समांतर में जोड़ेंगे तो कुल धारिता कितनी हो जाएगी, थ्री सी के बराबर।
नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, किसी आवेशित संधारित्र में कितनी ऊर्जा संचित होती है? तो आवेशित संधारित्र जो है, how much energy is store in a charge capacitance, charge capacitance में कितनी एनर्जी स्टोर होती है? तो एनर्जी का फार्मूला होता है U is equal to one by two C V square. इतनी एनर्जी हमारे CAPACITANCE में स्टोर होती है, सेव होती है, संचित होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पृथ्वी का विभव कितना होता है? What is the potential of earth. आपको पता होगा कि अर्थ जो है उसका कैपेसिटी, हाँ हमारा सॉरी, जो पोटेंशियल होता है वो जीरो होता है और CAPACITANCE जो होता है वो कितना होता है, इनफाइनाइट होता है। पोटेंशियल उसका जीरो होता है, इसीलिए हम घरों में बोलते हैं कि अर्थिंग क्या है, तो अर्थिंग का मीनिंग ही है कि हमारी अर्थ से उसको कनेक्ट किया है और उसका पोटेंशियल जीरो होता है। पृथ्वी का विभव शून्य होता है और धारिता अनंत होती है। अगला जो क्वेश्चन है, खोखले चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है? What is the intensity of the electric field inside the hollow conductor. अगर होलो कंडक्टर है, कोई भी हमारे पास खोखला गोला है, उसके अंदर कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं होता, जितना हम चार्ज देते हैं वो कहाँ जाता है, सरफेस पर। अगर ऐसा होता है तो अंदर चार्ज नहीं होता, चार्ज नहीं होता तो जो इंटेंसिटी होती है अंदर वो टोटल इंटेंसिटी कितनी होती है, जीरो। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसी चालक खोखले गोले में अंदर जो है वो शून्य होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, विद्युत द्विध्रुव की किस स्थिति में विद्युत विभव का मान शून्य होता है? In which condition of the electric dipole in the in the value of electric potential is zero. हमने दो कंडीशन पढ़ी है, एक एक्सियल पोजीशन और एक इक्वेटोरियल, एक अक्षीय स्थिति और एक निरक्षीय स्थिति। तो जो निरक्षीय स्थिति है उस निरक्षीय स्थिति में जो हमारा विभव होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। इक्वेटोरियल जो पोजीशन होती है उस पोजीशन में टोटल जो हमारा पोटेंशियल होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी आवेशित चालक में नेट आवेश कितना होता है? सॉरी, आवेशित संधारित्र में what is the net charge in a charge capacitor. Charge capacitor में टोटल चार्ज कितना होता है? अगर हम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात करें, समांतर प्लेट संधारित्र की बात करें, तो उसकी प्लेटों पर अगर हम देखें तो इस टाइप का आवेश होता है। अगर प्लस क्यू चार्ज यहाँ होता है तो माइनस क्यू चार्ज यहाँ होता है, तो टोटल चार्ज जो है plus Q minus Q is equal to zero होगा। तो what is the net charge in a charge capacitor is zero. तो किसी आवेशी संधारित्र में नेट आवेश कितना होता है, शून्य होता है। क्या यह संभव है किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो किंतु विभव शून्य ना हो?
Is it is possible that the electric field intensity at a point is zero but the potential is not zero. तो अभी हमने देखा कि अंदर किसी भी होलो चार्ज, हाँ, होलो सर्किट है या फिर हमारे पास कोई गोला है, खोखला गोला, तो उसके अंदर विभव तो शून्य नहीं होगा, लेकिन धारिता क्या होती है, सॉरी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, शून्य। तो इसका आंसर है यस, ऐसा पॉसिबल है। इसका आंसर है हाँ, ऐसा संभव है। नेक्स्ट है, कुचालक माध्यम की उपस्थिति में विभव पर क्या प्रभाव पड़ता है? What is the effect of the presence of non conducting medium on the potential. तो अगर डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का क्या इफेक्ट होता है, तो वी का जो फार्मूला होता है वो अगर आपको आता है तो v is equal to होता है one by four pi epsilon naught K, और यहाँ आ जाता है क्यू बाय आर, एक पॉइंट चार्ज के कारण है। हमको यहाँ से समझ में आएगा कि जो v है वो k के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अगर हमारे पास नॉन कंडक्टिंग मीडियम है, इसका जो k होता है वो <clears throat> ग्रेटर देन वन होता है, और अगर k की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी तो हमारा जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो कुचालक माध्यम की उपस्थिति पर विभव का क्या प्रभाव पड़ता है, तो विभव कम हो जाता है, पोटेंशियल जो है वो डिक्रीज हो जाता है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन है one farad is equal to one coulomb by watt. One farad is equal to one coulomb by watt, एक फेरेड बराबर एक कुलाम बटे क्या। तो देखिए Q is equal to अभी मैंने बताया था सी वी होता है, अगर C की वैल्यू फाइंड करें तो Q बाय we होगा। Q जो है वो लिखा है वन कुलाम, वन कुलाम, नीचे क्या आ जाएगा वन वोल्ट, तो नीचे वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी वन वोल्ट। तो यहाँ पर पूछा है वन कुलाम बाय वाट, तो आंसर होगा one volt. One coulomb by one volt is equal to one farad. और फेरेड किसकी इकाई है, फेरेड किसकी यूनिट है, तो फेरेड यूनिट है CAPACITANCE की। फिर सेकंड है one farad is equal to what state farad, एक फेरेड कितने स्थित फेरेड के बराबर होता है। तो इसकी वैल्यू आपको याद रखना है nine into ten to the power eleven के इक्वल होगा, नौ गुणी दस की घात ग्यारह के इक्वल होता है एक फेरेड। धारिता का विमी सूत्र अभी थोड़ी देर पहले अगर आपको याद हो तो हमने फाइंड किया था, अगर याद है तो क्या आया था, M to the power minus one, L to the power minus two, T to the power four and A to the power two. It is the dimensional formula of capacitance. Next question है फोर्थ, वह युक्ति है जिसके द्वारा किसी चालक के आकार या आयतन में बिना परिवर्तन किए उसकी संधारित उसकी धारिता को बढ़ाया जा सकता है।
ये क्या है? ये संधारित्र होता है, कैपेसिटर होता है। कैपेसिटर की डेफिनेशन है, capacitor is a device by which the capacitance of a conductor can be increased without any changing its shape और वॉल्यूम। तो वॉल्यूम और शेप में चेंज किए बिना अगर हम CAPACITANCE को, चालक, ए, धारिता को बढ़ा सके तो इस यूनिट को क्या बोलते हैं, उस डिवाइस को क्या बोलते हैं? तो उस डिवाइस को हम संधारित्र बोलते हैं और इंग्लिश में हम उसको CAPACITANCE बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाने पर उसकी धारिता पर क्या इफेक्ट होगा? On increasing the distance between the plates of a parallel plate capacitor, its capacitance become. CAPACITANCE का फार्मूला होता है C is equal to epsilon zero A K और बाय क्या आएगा D। यहाँ पर देखिए C एंड D एक दूसरे की क्या है, inversely proportional. C and D distance between plates are inversely proportional. अगर हम D को इंक्रीज करेंगे तो CAPACITANCE क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। अगर हम D को बढ़ाएँगे तो धारिता क्या हो जाएगी, घट जाएगी। इसी प्रकार ये प्लेट के लिए भी आ सकता है। C जो है एरिया के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन या एरिया हम इंक्रीज करते प्लेट का तो CAPACITANCE क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्री पिकोफैरेड धारिता के तीन संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े, तुल्य धारिता क्या होगी? Three capacitors of a capacitance 3 picofarad are connected in a series, the equivalent capacitance will be. तो अभी हमने एक फार्मूला पढ़ा था, अगर आपको याद है, सी नेट सीरीज में अगर सी CAPACITANCE के कनेक्टेड है कैपेसिटर तो C net is equal to होता है सी बाय एन। एन क्या है, नंबर ऑफ कैपेसिटर, सी क्या है, CAPACITANCE, जो भी उसकी CAPACITANCE है कैपेसिटर की, तो सी बाय एन होगा। सी की वैल्यू कितनी है, थ्री पैको पिकोफैरेड और नंबर ऑफ CAPACITANCE थ्री है, थ्री टू थ्री कैंसिल हो जाएगा तो सी नेट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन पिकोफैरेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत विभव का विमी सूत्र क्या होगा? The dimensional formula of the electrical potential is. तो अभी मैंने आपको बताया था V इज इक्वल टू होता है W by Q, W work done होता है, कार्य होता है। विमी सूत्र dimension formula M one L two T minus two होता है और चार्ज का ए टी होता है। इसको सॉल्व करेंगे तो एम तो वन रहेगा, M to the power one, L to the power two रहेगी, T to the power minus three हो जाएगा, A to the power minus one होगा। तो ये है पोटेंशियल का डायमेंशन फार्मूला, विद्युत विभव का विमी सूत्र M one L two T minus three A minus one.
नेक्स्ट जो एट क्वेश्चन है वो है, एक आवेश Q के कारण इससे R दूरी पर विद्युत विभव कितना होगा? तो एक पॉइंट चार्ज है Q, उससे R डिस्टेंस पर पोटेंशियल कितना होगा? तो पोटेंशियल का फार्मूला होता है V is equal to one by four pi epsilon naught, medium अगर K, मीडियम का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K है तो K Q बाय R, ये होगा हमारा फार्मूला। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, दो बिंदुओं के बीच विभवांतर बराबर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुणित क्या? Potential difference between two points is equal to intensity of electric field and cross dash dash dash. तो आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स में क्या पुट करना है कि ये सही हो जाए। तो दो बिंदुओं के बीच विभव जो होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुणित क्या होगा। हमने कहीं ये पढ़ा है dV by d x, potential gradient जो होता है वो इक्वल टू होता है ई के, अगर हम साइन नहीं ले तो। पोटेंशियल ग्रेडियंट विभव प्रवणता विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर होता है। यहाँ से अगर हम dV की वैल्यू फाइंड करें तो E डॉट डी एक्स आता है, E dot D x. dV क्या है? दो बिंदुओं के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। ई क्या है? Intensity of electric field, and d x क्या है? उन पॉइंट के बीच का डिस्टेंस। तो यहाँ पर आ जाएगा डिस्टेंस, उन बिंदुओं के बीच की क्या आ जाएगी? दूरी। तो अगर हम दूरी से गुणा करते विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में तो हमको मिल जाएगा दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर टेन, अगर क्यू चार्ज है उसको वी पोटेंशियल से हमने एक्सेलरेट किया है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? तो काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला होता है kinetic energy is equal to Q into V के इक्वल हो जाएगी। यहाँ पर एक और मैं आपको पॉइंट बताता हूँ, अगर Q की वैल्यू वन कुलाम है या वन इलेक्ट्रॉन के, सॉरी Q की वैल्यू वन इलेक्ट्रॉन के चार्ज के इक्वल है और V वन वोल्ट है, हम बोलते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो होती है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितनी होगी? वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और kinetic energy of one electron volt is equal to होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप रट लीजिए इसको, आएगा एग्जाम में। One electron volt is equal to how amount of energy in joule. तो one electron volt is equal to होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule. Electron volt किसकी यूनिट है? याद रखेंगे, electron volt is a unit of kinetic energy.
शायद एक क्वेश्चन रह गया, उसको हम रिपीट कर दें। इलेवन क्वेश्चन है, कुचालक माध्यम के होने से विभव पर क्या इफेक्ट होगा? Due to the presence of non conducting medium the potential is, अभी बताया था मैंने आपको, फार्मूला बताया था, V जो है वो K के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर नॉन कंडक्टिंग मीडियम है तो K की वैल्यू लार्ज होगी, इंक्रीज होगी, और ऐसा होगा तो हमारा V जो है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, पोटेंशियल डिक्रीज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र के लंबवत ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा? आपने वर्क डन का फार्मूला पढ़ा है, what is what work done is moving charge perpendicular to the electric field will be. तो जब भी परपेंडिकुलर की बात करते हैं तो जो थीटा होता है उसकी वैल्यू कितनी होगी, 90, और वर्क डन का फार्मूला होता है force into displacement into cos theta. और अगर हम यहाँ पर थीटा के प्लेस पर 90 पुट करते हैं तो वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई मतलब नहीं था, केवल आपको एंगल देखना था। एंगल अगर 90 होता है तो वर्क डन कितना होगा, जीरो। ये आपको इलेवन में पढ़ाया था। जब भी परपेंडिकुलर की बात करेंगे तो 90 डिग्री का एंगल होगा और 90 डिग्री एंगल के लिए वर्क डन हमेशा जीरो होता है। पृथ्वी का विभव, पोटेंशियल ऑफ द अर्थ, हमने बात की अभी, जीरो वोल्ट होता है, जीरो वोल्ट, शून्य वोल्ट होगा। नेक्स्ट ये लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारे class का, मैच द कॉलम। यहाँ पर मैच द कॉलम में हमने मैच कुछ नहीं किया है, केवल हमारे पास एक ही टाइप, एक ही साइड के कॉलम है, हमको उधर वैल्यू पुट करना है। फर्स्ट है चालक की धारिता, capacitance of the conductor. Second है चालक की स्थितिज ऊर्जा, potential energy of the conductor. Third है चालक की धारिता, गोलीय चालक की धारिता। थर्ड है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, और लास्ट है एनर्जी डेंसिटी, ऊर्जा घनत्व। मैं इंग्लिश में एक बार रिपीट कर दूं, capacity of the conductor, capacity of the conductor Q is equal to C V होता है, और यहाँ से अगर हम वैल्यू पुट करें तो C is equal to Q by V होगा। तो फर्स्ट हमारा आ जाएगा Q is equal to C by V. Second है पोटेंशियल एनर्जी ऑफ कंडक्टर। तो पोटेंशियल एनर्जी जो है अगर उसकी बात करें तो अभी मैंने बात की थी कि U is equal to होता है one by four pi epsilon zero Q one Q two by R square, sorry U is equal to one by four pi epsilon zero, यहाँ आ जाएगा क्यू वन क्यू टू और बाय आर. ये हो जाएगी पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला।
गोली संधारित्र की धारिता का सूत्र, तो एक हमारे पास स्फेरिकल कंडक्टर है, उसकी कंडक्टेंस की बात करते हैं। मैं यहाँ यू की वैल्यू पुट कर देता हूँ, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R. Third जो है CAPACITANCE ऑफ अ स्फेरिकल कंडक्टर, तो C is equal to four pi epsilon naught A B divide by B minus A. ये स्फेरिकल कंडक्टर की CAPACITANCE का फार्मूला होता है। Four pi epsilon naught K भी आता है, अगर के मीडियम को एयर यूज़ कर ले तो के की वैल्यू वन हो गई, A B divide by B minus A. A और बी क्या होता है, अगर आपने पढ़ा है तो ये रेडा है ए और ये रेडा है बी। नेक्स्ट है समांतर प्लेट संधारित्र, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की कंडक्टिविटी, ये सॉरी CAPACITANCE होता है एप्सिलॉन जीरो ए के और बाय डी। लास्ट है एनर्जी डेंसिटी, और एनर्जी डेंसिटी जो है उसका फार्मूला होता है one by two epsilon zero E square. और ये बहुत बार क्वेश्चन आया है कि एनर्जी डेंसिटी जो है ई की कौन सी पावर पर डिपेंड करती है, तो ई टू दी पावर टू पर डिपेंड करती है, ई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है एग्जाम के व्यू से। ठीक है, थैंक यू। आज की class कैसी लगी, आप इस वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाने की ट्राई करें ताकि सबका भला हो सके और बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकें। Thank you.